हेलो नमस्ते, I am Deepali Goyal. स्वागत करती हूँ आप सभी का science magic पर। तो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे कांस्टेबल, male constable के पेपर का सॉल्यूशन। देखो, आप सभी जानते हैं ग्राम सचिव का एग्जाम हमारा आ रहा है, ठीक है। और ग्राम सचिव के लिए हम लोगों ने स्पेशल सीरीज़ स्टार्ट करनी है, ठीक है। बट स्पेशल सीरीज़ शुरू करने से पहले देखो, ग्राम सचिव की एक स्पेशल सीरीज़ मैं आप लोगों के लिए लाने वाली हूँ, ठीक है, जिसमें हम बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे, थोड़े से हाई लेवल के, जैसे कि अभी htet के एग्जाम में देखने को आपको क्वेश्चंस मिले हैं। I hope आप लोगों ने htet का एग्जाम देखा ज़रूर होगा। अगर नहीं देखा तो प्लीज़ जाके science ज़रूर देखिएगा, हो सका तो मैं करवा भी दूंगी, बट अगर मैं नहीं करवाती हूँ तो भी आपको htet के पेपर की science, htet के पेपर की science जो है वो ज़रूर देखनी है स्टूडेंट्स, क्योंकि उसका लेवल थोड़ा सा क्या था, हाई होता है, और हमारे ग्राम सचिव का लेवल भी हाई होता है। जबकि और कोई एग्ज़ाम अगर मैं देखूँ तो उनके लेवल इतने हाई नहीं होते, बट htet की तरह हमारा जो ग्राम सचिव है उसका जो लेवल रहता है वो हाई रहता है science का, चाहे वो फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो या बायोलॉजी हो। तो मैं आप सभी को यही बोलूँगी कि जिसने भी अभी तक htet की science अभी तक एक बार भी देखी नहीं है ना, वो प्लीज़ एक बार जाके उसे देख कर आए, ठीक है। मैं ट्राई करूँगी कि उसे भी यहाँ पर सोल्व करवा दूँ, बट आपको देखनी ज़रूर है, ठीक है। हम बात करते हैं ग्राम सचिव के एग्ज़ाम की। तो मैं आपको बोल रही हूँ कि ग्राम सचिव के लिए स्पेशल आपके लिए सीरीज़ आने वाली है अब, जिसमें हम science के फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो के क्वेश्चंस को इन डिटेल डिस्कस करेंगे अलग अलग, ठीक है। फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के अलग अलग भी क्वेश्चन डिटेल में डिस्कस करेंगे और फिर इकट्ठे भी सीरीज़ लेंगे, ठीक है, ठीक है। बीच में आपके टेस्ट भी लिए जाएंगे, ठीक है, ऑन telegram channel, हमारे telegram channel के ऊपर आपसे टेस्ट भी लिए जाएंगे इससे रिलेटेड। तो आप लोगों को अब पूरी तरीके से लग जाना है किसके लिए, ग्राम सचिव की प्रिपरेशन के लिए, ओके। नेक्स्ट थिंग आपको क्या याद रखनी है, अभी मैं क्लास में आपको male constable के पेपर सॉल्यूशन करवा रही हूँ, ठीक है। कम से कम वीडियो में मैं ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करवाने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा कि क्योंकि male constable के जो क्वेश्चंस हैं ना वो हर एग्जाम में रिपीट होते हुए दिखे हैं। htet में, दुर्गा शक्ति में, कमांडो में, हमारे रेवेन्यू क्लर्क में, ALM में, हर चीज़ में हमने देखा है कि male constable के पेपर के क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं। क्योंकि आप खुद सोचो ना, लगभग 300 से 350 क्वेश्चन science के कुल male constable में आ गए। अब जब इतने क्वेश्चंस आ चुके हैं तो मतलब इन्होंने सारी वैरायटी तो ले ली, यानी वो कहीं पे तो यूज़ करेंगे ना, तो इसीलिए हर पेपर में इनसे रिपीट देखने को मिल रहे हैं। तो ग्राम सचिव वालों, वैसे तो आप लोगों की डिमांड पे ही मैं ये वीडियो ला रही हूँ क्योंकि आप लोग जानते हैं कि ये आपके लिए ज़रूरी है, लेकिन फिर भी मैं आपको बोलूँगी जो ये सोच रहा है कि मैम अब आप male constable के सोल्यूशन क्यों करवा रहे हो, उसके लिए ये बात कि आप ये मत समझिए कि मैं आपको male constable का सोल्यूशन करवा रही हूँ, आप ये समझिए कि हमारी ग्राम सचिव की स्पेशल सीरीज़ चल रही है, ठीक है, और ये स्पेशल सीरीज़ का हिस्सा है, ठीक है। चलिए देरी ना करते हुए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। ये हमारा क्वेश्चन पेपर है 31 अक्टूबर 2021 का सेट 1, ठीक है, मॉर्निंग का।
तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 8। देखो ये कुछ क्वेश्चन मैं करवा भी चुकी हूँ, बट मैं दोबारा करवा रही हूँ ताकि एक बार आपको मैं बोल सकती हूँ कंटिन्यूअस लगातार फॉर्म में सारा कुछ मिल जाए, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कटला फिश are, थोड़ी जल्दी करेंगे, ठीक है। कटला मछलियाँ क्या है? तो कटला मछलियाँ क्या होती हैं? सरफेस फीडर, भूतल फीडर होती हैं ये, ठीक है। भूतल फीडर यानी कि पानी जो होता है, पानी का जो ऊपर ऊपर वाला, ये पानी का पोंड है मान लीजिए, तो ये ऊपर ऊपर सतह के पास वाली चीज़ों को ही खाती है, ठीक है। तो ये खाना कहाँ से खाती है? जो ऊपर ऊपर चीज़ें पड़ी होती है ना उन्हें खाती है, इन्हें बोलते हैं भूतल फीडर। और जो नीचे का खाती है ना उन्हें बोलते हैं बॉटम फीडर, और जो बीच का खाती है उन्हें बोलते हैं मध्य फीडर यानी मिडल फीडर, ठीक है। फीड एट ऑल लेवल मतलब सभी जगह पे खाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number 10, what is canthophily. Canthophily क्या है? तो आपको याद रखना है कैंथ्रोफिली होता है भृंगों द्वारा परागण, यानी बीटल्स के द्वारा जो पॉलिनेशन होता है उसे कैंथ्रोफिली कहते हैं। बैट्स का क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? तो बैट्स का चिरोप्टेरोफिली कहते हैं, चिरोप्टेरोफिली कहते हैं। स्नेल्स का क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? तो आपको स्नेल्स का भी याद रखना है, मलेकोफिली होता है। क्या होता है? मलेकोफिली होता है। और बर्ड्स का और नीथोफिली होता है, और नीथोफिली होता है, ठीक है। और बीटल्स का यानी भृंगों का तो आपने देख ही लिया, कैंथ्रोफिली है। क्वेश्चन ये है कि पॉलिनेशन क्या होता है? तो पॉलिनेशन होता है मेल पोलन ग्रेन, जो नर परागण है ना, उसका फीमेल के स्टिग्मा के ऊपर यहाँ पर आकर गिरना, ठीक है। इसी वृतिकाग्र पर आकर गिरने को क्या कहते हैं? अभी इसकी डिटेल हम आगे क्लासेस में करेंगे थ्योरी में, ठीक है। क्या कहते हैं? पॉलिनेशन, ठीक है। ये कईयों के द्वारा होती है, हवा के द्वारा, पानी के द्वारा, ठीक है। पानी के द्वारा को क्या बोलते हैं? हाइड्रोफिली, ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Question number 12, body with pores and canals. शरीर में छिद्र और वॉल्स होते हैं, तो छिद्र यानी पोर, पोर यानी पोरीफेरा, पोरीफेरा की बॉडी में क्या होते हैं? छिद्र होते हैं यानी कि कनाल होते हैं। एनिलिडा की खास बात क्या है? तो इनकी बॉडी इस तरीके से विभाजित होती है एनिलिडा की। टीनोफोरा की खास बात क्या है? ये चमकते हैं। इनकी खास बात क्या है? ये चमकते हैं। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन कहाँ है भाई हमारा science का? तो हमारे पास क्वेश्चन है question number 22, Nipah virus spread to humans by. Nipah virus कैसे होता है? तो पिग से यानी सुअर से होता है, ठीक है। नीफा वायरस नीफा विषाणु मनुष्यों में सुअर द्वारा फैलता है। The major constituent among atmospheric gas, वायुमंडलीय गैस में प्रमुख संघटक क्या है? तो सबसे ज़्यादा होती है नाइट्रोजन, फिर होती है ऑक्सीजन और फिर होती है आर्गन। तो आपको आंसर मिलेगा क्या? नाइट्रोजन सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है, आर्गन। अच्छा, क्वेश्चन अगर ये आ जाए कि वायुमंडल में पाई जाने वाली अक्रिय गैस यानी इनर्ट गैस कौन सी है, तो आर्गन इनर्ट गैस है। कौन से ग्रुप में रहती है? 18वें ग्रुप में। हम लोग कौन सी गैस लेते हैं? तो हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं। पौधों को ज़्यादा किस गैस की ज़रूरत होती है? नाइट्रोजन की ज़रूरत होती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number 25, RBC in frog are. मेंढक में आरबीसी होते हैं। आरबीसी मतलब लाल रक्त कोशिका, यानी कि जिसे हम एरिथ्रोसाइट भी बोल देते हैं, है ना। तो मेंढक की लाल रक्त कोशिका, या मैं बोलूँ किसी भी एम्फीबियन की, उभयचर की, या किसी भी सरीसृप यानी कि रेप्टाइल की जो आरबीसी होती है वो न्यूक्लिएटेड होती है, यानी केंद्रक वाली होती है। सिर्फ और सिर्फ मैमल यानी स्तनधारी ऐसे जीव हैं जिनकी आरबीसी ई न्यूक्लिएटेड होती है, यानी बिना न्यूक्लियस के होती है। लेकिन मैमल्स में भी दो ऐसे हैं, एक है हमारा कैमल यानी ऊँट और एक है पहाड़ी ऊँट जिसे इलामा या लामा बोल देते हैं। ये दो ऐसे स्तनधारी हैं जिनकी आरबीसी में न्यूक्लियस होता है, अदरवाइज मैमल्स की आरबीसी में न्यूक्लियस नहीं होता। क्यों नहीं होता? ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करवा सकें, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या चला जाएगा? Option A. Next question आता है question number 27, double fertilization is a rule of which plant. दोहरा निषेचन किन पौधों का नियम है? तो दोहरा निषेचन उसी में होगा जिसमें गैमीट बनेंगे, यानी जिसके अंदर परागण भी होगा और अंडा यानी एग भी होगा। तो ये किसमें होता है? एंजियोस्पर्म, जिन्हें फ्लावरिंग प्लांट्स यानी कि फूल वाले पौधे भी कह देते हैं। फंजाई कैसे रिप्रोडक्शन करते हैं? तो ये स्पोर से करते हैं, तो ये तो हो नहीं सकता। ब्रायोफाइटा की खास बात क्या है कि ये पौधों में उभयचर कहलाते हैं, यानी ये धरती पे भी रहते हैं, पानी में भी रहते हैं। और टेरिडोफाइट क्या है? नॉन फ्लावरिंग प्लांट है, लेकिन विद वस्कुलर पार्ट्स, यानी इसके पास वस्कुलर सिस्टम तो है लेकिन ये नॉन फ्लावरिंग होते हैं। तो आंसर क्या जाएगा? Option C. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 29 आपको दिख रहा है, XeF6 का स्ट्रक्चर पूछा है। तो पहली बात तो देखो XeF6 है यानी 6 बॉन्ड है। तो देखो स्क्वायर प्लेनर में तो 4 होते हैं, ये हो ही नहीं सकता, स्क्वायर प्लेनर हो ही नहीं सकता, बचे ये दोनों, आंसर जाएगा ए, डिस्टोर्टेड ऑक्टाहेड्रल। इसकी अगर हाइब्रिडाइजेशन कोई आपसे पूछ ले तो याद रखना इसकी हाइब्रिडाइजेशन होती है sp3d2। अब आप पूछोगे क्यों भाई sp3d2 क्यों है? तो देखो 1 2 3 4 5 6 बॉन्ड है, तो एक एक S हो गया, 3 P यानी 4 और 2 D, 6 हो गए ना, इसीलिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, देखिएगा, Question number 35, which of the following is a detritivorous. निम्नलिखित में से कौन एक अपर्दाहारी है? तो केचुआ यानी अर्थवॉर्म जो होता है ये मिट्टी के अंदर क्या कर देता है, डेट्रीवोरस का काम करता है, सड़े गले को मतलब डीकम्पोज करने का काम करता है, ठीक है। एक तरीके से ये हम बोल सकते हैं मृतोपजीवी का कार्य करता है, तो अर्थवॉर्म आंसर चला जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 39, वैसे तो ये एग्रीकल्चर का है, देख लेते हैं। The productivity and distribution of plants is heavily depend on. पादपों की उत्पादकता और वितरण भारी रूप से किस पर निर्भर करता है? तो जल, पहली ज़रूरत पादपों की जल होती है, तो जल के आधार पर ये कहीं पर भी आना जाना करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिख रहा है क्वेश्चन नंबर 41, क्या है देखिए, human body temperature being dash suited for enzyme catalysed reaction. Enzyme उत्प्रेरक अभिक्रिया के लिए उपयुक्त मानव शरीर तापमान है, तो 310 केल्विन या मैं बोलूँ 37 डिग्री सेल्सियस, बात एक ही है, आप सभी जानते हो, ठीक है। या मैं बोल दूँ 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट, एक ही बात है ना। ये क्या है, ह्यूमन का नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, देखते हैं कहाँ है question number, yes, question number 58, the layer of atmosphere in which ozone layer is situated. ठीक है, वायुमंडल की वह परत जिसमें ओजोन परत स्थित है, तो समताप मंडल यानी स्ट्रेटोस्फेयर। सबसे पहले होती है एटमॉस्फेयर, जिसे ट्रोपोस्फेयर यानी क्षोभ मंडल कह देते हैं, जिसमें हम रहते हैं। फिर इसके ऊपर आती है स्ट्रेटोस्फेयर, जिसे समताप मंडल कहते हैं, जिसमें ओजोन की परत यानी O3 की परत रहती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 52। आइए देखिए क्या है question, sorry 62। If a magnetic material is having magnetic susceptibility -1, then the relative magnetic permeability and type of magnetic material is। एक चुंबकीय पदार्थ आपको दिया हुआ है जिसकी चुंबकीय सूक्ष्म ग्राहिता -1 है, तो इन्होंने पूछा है चुंबकीय परागमयता और चुंबकीय पदार्थ का प्रकार क्या होगा। तो देखो चुंबकीय परागमयता यानी रिलेटिव जो ये होती है ना, रिलेटिव परमिएबिलिटी जो होती है ये होती है 1 प्लस हमारी 1 प्लस मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी होती है, ठीक है। अब 1 की जगह 1 लिख दो, मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी -1 दिया हुआ है, कितना आ गया 1 - 1 यानी 0 आ गई हमारी रिलेटिव मैग्नेटिक परमिएबिलिटी। तो ऑप्शन एक में ही दिखेगा सिर्फ B 0, ठीक है। इसके अलावा आपको याद रखना है एक से कम अगर ये आ जाए ना रिलेटिव परमिएबिलिटी, एक से कम आ जाए, इसका मतलब पदार्थ क्या है, प्रतिचुंबकीय होता है यानी डायामैग्नेटिक होती है। ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कुछ भी नहीं किया मैंने, सिंपल फॉर्मूला लगाया है 1 प्लस हमारी मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी। अगर यहाँ पे 0 दी होती तो 1 प्लस 0 कर देते, आंसर आ जाता 1, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास? Yes, question number 69, the developing embryo will also generate waste substances which can be removed by transferring them into mother blood through the. विकासशील भ्रूण भी अपशिष्ट पदार्थ उत्पन्न करता है जो डैश के माध्यम से रक्त में उनका डैश के माध्यम से माँ के रक्त में उनको स्थानांतरित द्वारा हटाए जा सकते हैं। तो देखो मैंने आपको बताया था कि जो माँ का यूट्रस होता है कुछ इस प्रकार का, ठीक है, ये मैंने बताया था कि इसकी जो दीवारें होती है ना, इससे एक पाइप निकलती है जिसे बोलते हैं अपरा यानी प्लेसेंटा, जो कि बच्चे के साथ जुड़ी हुई होती है, ठीक है। तो बच्चा जो है अपना खाना भी यहीं से लेता है, अपना वेस्ट भी यहीं से देता है। तो प्लेसेंटा क्या है? प्लेसेंटा यानी अपरा ही वो भाग है जो कि खाने का आना जाना करवाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 71। अरे यार कितना मस्त क्वेश्चन आया, कितना अच्छा क्वेश्चन है। देखो थोड़ा सा मैथ लगाना पड़ेगा। देखो क्या कह रहा है, a piece of wire of resistance R is cut into 5 equal parts. एक वायर है आपके पास जिसका कुल रेजिस्टेंस कितना था, इसका कुल रेजिस्टेंस था आर, लेकिन उसे मैंने 5 हिस्सों में काट दिया भाई, हो गए 5 हिस्से, ठीक है भाई। These parts are then connected in parallel. अब इन पार्ट्स को ना पैरेलल में जोड़ दिया, यानी कि कुछ इस तरीके से जोड़ दिया एक दूसरे के साथ पैरेलल में, ठीक है, पैरेलल में जोड़ दिया। Then the ratio R by R dash is, अब नई रेशो पूछी है। देखो तो आपको याद होगा एक फॉर्मूला मैं बार बार बोलती हूँ, आर बराबर रो एल ए, है ना, यानी आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है लेंथ के, यानी कि लेंथ बढ़ेगी तो आर बढ़ेगा, लेंथ घटेगी तो आर घटेगा, लेंथ 2 गुना होएगी तो आर भी 2 गुना हो जाएगा, लेंथ 5 गुना हो जाएगी तो आर भी 5 गुना हो जाएगा, लेंथ आधी हो जाएगी तो आर भी आधा हो जाएगा, और अगर लेंथ के 5 हिस्से कर दूं, L/5 कर दूं, तो आर भी R/5 हो जाएगा। अब बात को समझो, ये एक वायर थी जिसकी लेंथ थी L और जिसका आर था, रेजिस्टेंस था आर। इसको मैंने 5 हिस्सों में काट दिया, यानी कि अब मेरे पास 5 टुकड़े हैं, पांचों की लेंथ क्या है, L/5, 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 L/5 और L/5। अब लेंथ क्या हुई, डिवाइड बाय 5 होगी, तो आर भी क्या हो जाएगा पांचों का, R/5, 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 R/5। यानी कि आपके पास अब 5 रेजिस्टेंस हैं, ये मान लो, और पांचों को आपने क्या लगा दिया, पैरेलल लगा दिया। अब आपको टोटल निकालना है। तो पैरेलल में फॉर्मूला क्या होता है, 1/r बराबर 1/r1 plus 1/r2 plus 1 by dash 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 dash. यानी मैं क्या करूँगी, आर डैश कैसे निकालूंगी, आर डैश मैं निकालूंगी 1 बाई, देखो r/5 था ना, R by 5 था तो 5 ऊपर चला जाएगा, तो क्या मैं इसको लिख सकती हूँ 5 by R plus 5 by R plus 5 by R plus 5 by R plus 5 by R। कितना आ गया ये आ गया 25 बाई are आ गया, बिल्कुल ठीक है। तो ये क्या आया है 1 बाई are dash, तो are dash क्या आ जाएगा, are dash आ गया आर बाई 25, सही बात है बिल्कुल, इतनी बात ठीक है। अब इसने क्या पूछा है, इसने पूछा है आर बाई are dash की रेशो। Are को आर लिख दो, are dash की जगह क्या लिख दूंगी, R by are dash, R की जगह आर, आर डैश की जगह क्या लिख दूंगी मैं, तो मैं लिख दूंगी आर बाई 25, तो आर से आर कट गया, आंसर कितना आ गया 25। Option D will be the right answer. समझ में आया? नहीं समझ में आया तो एक बार बैक करके दोबारा देख लीजिएगा, ठीक है, तभी समझ में आएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहाँ पर है हमारा भाई, है भी या नहीं? ओके, ये तो मैथ का क्वेश्चन है। यस, लास्ट क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर 85 है। एक बिंदु से आरंभ होकर दिए गए भौगोलिक क्षेत्र में विभिन्न प्रजातियों का विकास और भूगोल के अन्य क्षेत्रों में फैलना। देखो क्या हो रहा है, फैल रहा है, और फैलती क्या है, फैलती हैं किरणें, ठीक है, और किरणों के फैलने को क्या कहते हैं, विकिरण। तो सीधे सीधे आपको मिल गया अनुकूली विकिरण। अब ध्यान से सुनो इसका आंसर ये क्यों हुआ। इन्होंने बोला कि एक जगह पर कई सारी स्पीशीज थी, अब वो क्या हुई, धीरे धीरे आसपास के इलाकों में फैलती चली गई और हर जगह के अकॉर्डिंग अपना रहन सहन बना लिया, यानी उन्होंने अपने आप को अडेप्ट कर लिया और वो फैल भी रही हैं। तो फैलने का मतलब रेडिएशन और अडेप्ट का मतलब अडेप्टिव, तो अनुकूली विकिरण, इसका आंसर चला गया। क्लियर है? तो ये था हमारा 31 अक्टूबर का मॉर्निंग शिफ्ट का पहला सेट। अब बारी आती है दूसरे सेट की, ठीक है, दूसरा सेट देख लेते हैं। दूसरा सेट हमारे पास कहाँ है भाई, और कोई क्वेश्चन तो नहीं रह गया ना? नहीं। दूसरा सेट हमारे पास ये रहा, और क्वेश्चन है हमारे पास सबसे पहले देखते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर 14 क्या बोल रहा है देखिए, which of the following does not represent electric power in the circuit. Power का फॉर्मूला क्या होता है, VI, ठीक है, और V बराबर क्या होता है, IR। अब मैं कुछ भी नहीं करूंगी, देखो आप ध्यान से देखते जाना। V की जगह मैं IR भर दूंगी, IR और I तो पड़ा ही है, तो पावर का फॉर्मूला क्या हो गया, I square R हो गया। तो ये तो हो नहीं सकता, ये VI भी नहीं हो सकता। अब मैं क्या कर रही हूँ, VI में ही V को V रख रही हूँ, I की जगह मैं क्या रख दूंगी, V by R रख दूँ, बिल्कुल रख दो, तो क्या आ गया V square by R, तो ये भी नहीं हो सकता। आंसर क्या चला गया, ऑप्शन बी आंसर चला गया, IR square formula नहीं होता। ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई, क्वेश्चन नंबर 19 क्या है हमारे पास, देखिए, magnitude of drift velocity per unit electric field, अपवाह वेग प्रति इकाई विद्युत क्षेत्र। मतलब एक थोड़ी सी जगह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड निकल रही है उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं मोबिलिटी यानी गतिशीलता, ठीक है। World most problematic aquatic weed is, विश्व की सर्वाधिक समस्याकारी जलीय अपतृण क्या है? तो भूलना मत गलती से भी, ई कॉर्निया। ई कॉर्निया जो है वो एक ऐसा जीव है, एक ऐसी वीड है जो कि पानी में उगती चली जाती है, उगती चली जाती है, उगती चली जाती है और इसे ख़त्म करना मुश्किल हो रहा है हमारे लिए। तो ये हमारे लिए क्या बन चुकी है, एक प्रॉब्लम बन चुकी है, एक बहुत बड़ी दिक्कत बन चुकी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारे पास नेक्स्ट है ये रहा क्वेश्चन नंबर 27। गोल्डन फाइबर कौन है भाई? निम्नलिखित में से गोल्डन फाइबर क्या कौन है? तो गोल्डन फाइबर कहा जाता है हमारे जूट को। जूट को क्या कहा जाता है? Golden fibre. Next question आपको दिख रहा है, बेंजीन के ऊपर कार्बन मोनोक्साइड और HCl डाला गया एनहाइड्रस AlCl3 CuCl में, ठीक है, तो क्या बनेगा? तो याद रखना जब भी कार्बन मोनोक्साइड डलेगा ना, वो भी एनहाइड्रस AlCl3 की प्रेजेंस में, तो बेंजीन के ऊपर आकर लग जाएगा क्या? CHO group. क्या लग जाएगा? CHO। तो इसका आंसर जाएगा ऑप्शन डी, बेंजल्डिहाइड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। यस, क्वेश्चन नंबर 48 हमारे पास है, देखिए क्या दिख रहा है आप लोगों को clearly. Friend of farmer are, किसान के दोस्त कौन होते हैं? तो अर्थवॉर्म यानी केचुआ जो होता है वो किसान का दोस्त होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 79 हमारे पास ये रहा, टिड्डियाँ किस प्रजाति के अंतर्गत आती हैं? तो टिड्डियाँ यानी कि जो हमारे लोकस्ट होते हैं वो किस में आते हैं स्टूडेंट्स? तो वैसे तो ये अर्थ्रोपोडा में आते हैं, अर्थ्रोपोडा में। अर्थ्रोपोडा के अंदर ही किस में आते हैं? तो ये एक कीट यानी इंसेक्टा में आते हैं। इंसेक्टा के अंदर किस में आते हैं? तो ऑर्थोप्टेरा में आते हैं, ठीक है, याद रखना है, ऑर्थोप्टेरा में आते हैं, ठीक है। इसके बाद कोई क्वेश्चन रह गया हमारा, एक सेकेंड, ये थोड़ा सा ना कंफ्यूजिंग हो चुका है पेपर हमारा। ओके, ये दो पेजेस में आ गया, इस तरफ रह गए क्वेश्चन कुछ, देख लेते हैं कोई क्वेश्चन रह तो नहीं गया। यस, क्वेश्चन नंबर 37 हमारे पास है, देखिए, dash on heating with formaldehyde undergo cross linking to form an infusible solid mass called bakelite. Bakelite कैसे बनता है स्टूडेंट्स? जब नोवलॉक जो है ना उसे हीट किया जाता है फॉर्मल्डिहाइड के साथ, ठीक है। तो आंसर जाएगा ऑप्शन ए नोवलक। फॉर्मल्डिहाइड के साथ गर्म करने पर नोवलक तीर्थक बंधन निमित्त कर एक दुर्गलनीय ठोस पदार्थ तैयार करता है जिसे बैकेलाइट कहते हैं, ठीक है। नोवलॉक इसका आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
रिंगवॉर्म की बीमारी किससे होती है? देखो दाद की बीमारी, तो गंजा दामाद खाए फ्रूट, ये सारी बीमारियां किससे होती है? कवक से। बाल्डनेस यानी गंजापन हो, ठीक है, दमा हो यानी अस्थमा हो, ठीक है, एथलीट फूट हो, ये सारी बीमारियां किससे होती है? खुजली, खाज खुजली हो, कवक से होती है, ठीक है, याद रखना है आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कुछ है क्या? हाँ, ये रीजनिंग है हमारे पास। ओके, ये रहा क्वेश्चन हमारे पास, the muscle which taper at both end and do not show striations. वह पेशीय तंतु जो दोनों सिरों पर शुंडाकार होते हैं और धारियां नहीं दिखते। देखो कुछ इस प्रकार का, ठीक है, तो इसके अंदर कोई धारियां नहीं होती। तो देखो धारियां जो होती है वो हमारी स्केलेटल में होती है, यानी कंकालीय पेशियों में होती है, और हमारी हृदय पेशियों में भी धारियां होती है, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ जिसमें नहीं होती वो होती है हमारी स्मूथ यानी मृदु पेशी, जो कि हमारी आंतों में, आँखों में, पेट में, इन सब जगहों पे मिलती हैं, ठीक है। इसका आंसर जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। What is the site of vernalization? Vernalization का स्थल क्या है? वर्नलाइजेशन मतलब एक बार के लिए ग्रोथ का रुक जाना, ठीक है। तो कहाँ पर होती है? तो एपिकल बड पर, यानी सबसे ऊपर ये वाला जो हिस्सा होता है ना, यहाँ पे जो बड होती है यहाँ पर होती है, ठीक है, vernalization. Okay, what is C compulsory? Okay, तो हमारे पास ये क्वेश्चन तो कंप्यूटर का आ गया। Yes, the mouth of mollusca contain a file like grasping organ for feeding. देखो जो मोलस्का होते हैं ना, वो कुछ इस तरीके के जीव होते हैं, ठीक है, उनके ऊपर शेल होती है, ठीक है, स्नेल टाइप। तो यहाँ पर उनके माउथ में ना एक ऑर्गन होती है कुछ भी पकड़ने के लिए, उस ऑर्गन को क्या कहते हैं? उसे रेडुला कहते हैं। क्या कहते हैं? रेडुला। जैसे हमारे अंदर जीभ होती है ना, इनके अंदर रेडुला होती है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिख रहा है, question number 85, important source of vitamin A. Vitamin A सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? तो गाजर में। कहते हैं ना गाजर खाओ आंखें कमज़ोर नहीं होंगी, क्यों? क्योंकि आंखों के लिए बेहतर है गाजर, और गाजर किस में होती है? विटामिन ए में होती है। तो सर्दियों में, अब तो सर्दियां चल रही है, तो भर भर के गाजरें खाओ, गाजर का जूस पियो, ठीक है, आंखें बिल्कुल ठीक रहेंगी। तो इसी के साथ हमारा जो सेकंड क्वेश्चन पेपर है ये भी खत्म हो जाता है। नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे सेट 3 31 अक्टूबर का ही, ठीक है। और नेक्स्ट क्लास में कोशिश करेंगे कि दो ही सेट नहीं, ज़्यादा सेट करें, ठीक है। एक बार ये वीडियो इतनी रखते हैं, देख लेते हैं आप लोगों का कैसा रिस्पॉन्स जाता है, फिर हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट सेशन में, ठीक है। और बस मैं आप लोगों को यही बोलूँगी कि भाई अगेन मैं बोल रही हूँ, जिसने भी htet का पेपर नहीं देखा है वो प्लीज़ htet का पेपर देख लो, ठीक है। आप लोग कहोगे तो मैं भी सॉल्यूशन करवा दूंगी, PGT का भी, TGT का भी, लेकिन आप लोग ज़रूर देख लें, ठीक है। और रही बात ये male constable ख़त्म कर लो, उसके बाद gram schive के लिए स्पेशल सीरीज़ आएगी, ठीक है। और एनिमल किंगडम जो है बस 2 दिन रुको, एनिमल किंगडम जो है वो पूरा हम कंप्लीट करवा देंगे, ठीक है। 1-2 बड़ी क्लासेस लेकर, और उसमें आपको एनिमल किंगडम ख़त्म करवा दिया जाएगा विद थ्योरी, ठीक है। फिर हम ह्यूमन फ्लावर करने के बाद ह्यूमन फिजियोलॉजी भी चलेंगे। तो आज की क्लास में बस इतना ही। I hope session को आपको अच्छा लगा होगा, तो चैनल को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, एंड येस, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Take care, thank you, bye bye.